बुलंद सहर नवीन फल लेवं सब्जी मंडी में ब्रह्टेचार यूपे के बुलंद सहर में मंडी वेपारी ने मंडी में तैनाथ कम्पूटर ओपरेटर पर लाइसेंस रिनुवल वा नई लाइसेंस बनाने की नाम पर अवेद हुगाई का आरूप लगाया है जिसकी सिकायत लेकर मंडी वेपारी खुर्जा तैसिल पहुँचे और उप जला अधिकारी सदानंद गुपता से इस मामले में कारवाई कराने की गोहर लगाई और मामले को संग्यान में लेकर SDM खुर्जा ने जाज के लिए 500 सदसों की टीम घटित कर कारवाई के आदिश दिये हैं दरासल बुलंसेर के खुर्जा में इस्तित फल एवं सब्जी मंडी में तैनात समविंदक कर्मी हिद्रेश रागव पर मंडी वेप्यारों से लाइसेंस रिनूवल के नाम पर 1500 रुपे से 25 रुपे लेने का आरूप लगा जबकि नई लाइसेंस के रिए 15 से 20,000 रुपे अवेद रूप से उगाई करने का आरूप लगा और आरूपी हिर्देश अपने पिटा के साथ मिलकर दबंग गई वा जान से मानने की दंकी देता है बुलंद सहर से ग्याम न्यूज रिपोर्टर नंद किसोरलोदी की रिपोर्ट मेरा सोख सर्मा नामे जी अशोग सर्मा जी है जो मंडी मैं आज परदर्चन हो रहा है मामला का जी बार बार सारे भवपार्यों को जादे तकलिप हो रही है और कई बार स्टेटमेंट भी दे चुके हैं कि वही इस तरीके की दुर गटना मत करवाओ यहां बार-बार किसी लाषन्ज में पैसे हैं, किशी की कोई खबल लेकालेंगा लोगा कि मांने जो आपके डीजे साफ का आदिभा साफ के बार-बार नोटिस जो देते रहते हैं और जबकि अब से पहले जो सचेब साब थे कोई नोटिस वाजी नहीं कुछ नहीं होती थी अब इन्होंने इतनी मंडी को धहसत में ले लिया कि एक कदम कोई कहीं मी नहीं निकाले अब पूरी मंडी ने एक जुट हो करके यह काया कि बाब हम हक के लिए लड़ेंगे कि टीम बनाई पाँच आदमियों की अभी तक उस पर भी कोई कारवाई नहीं है जैसे इस की क्या फीस है मंडी की क्या फीस है जो रेजिस्टेशन पीस है और क्या पैसे अब बसू ले जा रहे हैं रेजिस्टेशन फीस हो हमारी मंडी की 251 रुपे है उसकी जगह पर इनोंने तो डर्द हैसत में इतना मतलब अंडर प्रसर कर रहा है इसने लोकल होने के नाते कि वो तो उसके सामें चुंकारा भरते ही नहीं है सीधे आदमियों बताए जा रहा था कि यहां आता है और यहां से कहीं से सबजी उठाता तो कहीं से फल उठाता है सोईयों करेट फल और विजए से लोग मरला जो है दो देदेता लेसंस की तो ड़ रहा है से कुछ कहते ही नहीं है क्या नाम है आपका मौम्मध कदीम मौम्मध कदीम यह जो आज प्रदर्शन कर रहे हो कहां कर रहे हो क्या मामला पुरा यह मंडी के अंदर कर जी मंडी के आरती हम सब पूरे जित जिसमें तरह 500 वह पंदर हो भी पंदर सो भी पंदर सो दोदी के पचिस सर पर रसू ले जाते हैं कौन बशुला क्या नहीं है यह रदेस कुमार जाग में चिए खुजे के रहने वाले हैं पासवट्डे के और नहीं देते हैं तो जुरूआ नहीं करते हैं कि लोगम के और स टो टीन अब्रोबाना कर देते हैं ये सिकायत कभी आपने कहीं और जगह भी दिया लेकिन सचिप साफ उनके सामने नहीं बोलते क्योंकर उनने भी धंगा रखा शचिप साहब को भी और कोई बहारत कारी बीदिये है आपको सब्सक्राइब करने करें कि क्लिस अभी है कि अधिरे का परद्रब है कुछ है रंदय इसका नई मंडी जो और Im इसमें ये जो करमचारी है कुछ लोग कुछ करमचारी जो है जिसका नाम हिर्देश है लगे का वह आं इन लोगों को सबको थितो है कि दोज को दोजे के तुम्हें धमकाता है किस चीज के पैसे वागने हूँ। और एजम साब के पास हमने परसों वो दिया है तो क्या कार्रवाई हुई अभी तब कोई कार्रवाई नहीं है और वैसे एजम साब ने एक गार में कमेटी बना के इसकी जाच करा हूँगा और जो भी होगा उसके आपका वह होगा मसले हलो होगा सर मंडी व्यापारी द्वारा एक कंप्यूटर ऑप्रेटर पर अभे दुगाई का अरोब लगाया गया जिसमें दो लोगों के नाम और सामने आए क्या कुछ पूरा मामला है क्या उसमें जांच की जाए मंडी पशिचत खुर्जा के कुछ व्यापारी ओकर द्वारा जो जो की जो जो पर रेइस्टर है और कुछ ऐसे भी व्यापारी आया थी छोटे जिनके द्वारा उगत कराये गया क्या लेकर में प्रस्टूत हुए थेहां उस पर मैंने संग्हान लेते हुए मंडी सची खुर्जा, तसिल्दार्ज खुर्जा, एवन प्रभारी निच्छा खुर्जा नगर के द्वारा की एक टीम मैंने गठित कर दिया है और जो भी दोसी पाया जाएगा उस पर कठोर कारवाई की जाएगी अगर आउसेटा पड़ेगी तो उनके विर्द कारवाई है तो उच्छा दिकारियों को लिखा जाएगा थेंक्यू